हेलो नमस्कार। हेलो नमस्कार। यूट्यूब में आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। मैं केंजल एल्युमिनियम से बोल रहा हूँ। तो आप लोग आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। तो आज आप लोग को बताऊंगा कि चौली में जो रूम बनता है उसमें स्लाइडिंग कैसे लगता है। तो ये देखिए किस तरह से लगता है स्लाइडिंग। ये स्लाइडिंग लगा हुआ है, स्लाइडिंग लगा हुआ है। इसको चला के दिखाता हूँ आपको। ये देखिए स्लाइडिंग लगा हुआ है, किस तरह चल रहा है। इस चौली में स्लाइडिंग लगा हुआ है। चाली में स्लाइडिंग कैसे लगता है ये देखो आप। हेलो, तो ये देखिए स्लाइडिंग लगा हुआ है, किस तरह स्लाइडिंग लगा है। स्लाइडिंग इस तरह लगाते हैं चाली में महले के ऊपर। आप लोग देख लिए स्लाइडिंग कैसे लगता है। और इसमें डोर लगने वाला है। ये देखिए डोर का दरवाज़ा बनाया गया है। आपको पूरा अच्छी तरह से फुल डोर दिखा रहा हूँ। बाद में इस डोर को मैं लगाऊंगा। ये बाथरूम बना हुआ है, फ्रेम बन गया है। इस चाली में बाथरूम कैसे बनता है वो देखो आप लोग। ये बाथरूम डोर यहाँ पे लगेगा, एल्युमिनियम का दरवाज़ा लगेगा, एल्युमिनियम का दरवाज़ा लगेगा। और ये किचन बनाया हुआ है, ये देख सकते हैं आप लोग, किचन बनाया है। और यहाँ पे किचन का दरवाजे लगेंगे, सब दरवाज़ा लगेगा एल्युमिनियम का। ये देखिए कैसे बना हुआ है। इसमें एक दरवाज़ा लगेगा और इसमें दो दरवाज़ा लगेगा, उसमें एक दरवाज़ा लगेगा, एल्युमिनियम का दरवाज़ा लगेगा। तो ये किचन के अंदर जो सामान रखते हैं वो पैकिंग हो जाएगा। ये बेसिंग है, बेसिंग के नीचे भी दरवाज़ा लगेगा। ये एल फाइव फ्रेम में पूरा चारों तरफ बनेगा। और ये फ्रेम है, यहाँ पे एक पट्टी आएगी, यहाँ पे पट्टी आएगी और यहाँ से यहाँ एक दरवाज़ा, यहाँ से यहाँ एक दरवाज़ा और यहाँ से एक दरवाज़ा और यहाँ से एक दरवाज़ा लगेगा। तो इस तरह से आप किचन का फ्रेम बनवाएंगे तो दरवाज़ा बन जाएगा। और ये डिस्टेंस डेढ़ इंच का रहना चाहिए, डेढ़ इंच रहना चाहिए पीछे पत्थर, ताकि आराम से फ्रेम बैठ सके। ये देखिए किचन का ऊपर भी रखने के लिए सामान बनाया हुआ है और ये हाफ टाइल्स लगाया गया है। ध्यान से देखिए रूम कैसे बना है, ये रूम कैसे बना है। यहाँ पे मेन डोर है, यहाँ पे मेन डोर आएगा। अभी डोर का साइज ले लिया हूँ। मेन डोर लकड़े का दरवाज़ा लगेगा, सनमाइका वाला।
और ये एडजस्ट फैन के लिए है, गैस निकलने के लिए। और यहाँ पे कोट महला है। यहाँ पे भी स्लाइडिंग लग जाएगा ऊपर से तो अंदर सामान रख सकते हैं। यहाँ पे भी स्लाइडिंग लगने वाला है। ध्यान से देखिए, अंदर सामान हो जाएगा, बाहर से कुछ दिखेगा नहीं। और ये हाफ़ टाइल्स लगा है, हाफ़ रूम में। नीचे भी इसे टाइल्स लग चुका है। साफ़ सफ़ाई क्लीनिंग बाकी है। इधर से देखिए, ऊपर पतरा डाला हुआ है, ये महले पर का है घर। स्लाइडिंग जो मैंने लगाया, वो स्लाइडिंग है। टू ट्रैक स्लाइडिंग छोटा विंडो बनाया गया है। उसके बाजू में टॉयलेट बाथरूम है। इसका मेन दरवाज़ा लगेगा। और ये आपको गलियारा में दिखाता हूँ। ये गलियारा से सीढ़ी है नीचे उतर के जाने के लिए। ये बाहर इससे टाकी आएगा ऊपर से। पैसेज में ही बाथरूम बना दिया गया है बाहर। तो इस तरह से आप लोग समझ गए होंगे, यहाँ पे भी दरवाज़ा लगने वाला है। जब दरवाज़ा लगेगा तो आपको दिखाएँगे। अगर अगला चैनल देखना है, इसके पहले सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए। ये सब दरवाजे दिखेगा आपको किस तरह बनाते हैं। ये सब अब मेन डोर, ये बाथरूम का डोर बनाऊंगा तो भी दिखाऊंगा। तो इसके लिए आप लोग सब्सक्राइब करें, चैनल को लाइक करें, हमारे चैनल को स्किप करके मत देखें, ध्यान से देखें, हर चीज़ समझ में आएगा। किस तरह किचन का दरवाज़ा के बाजू में टॉयलेट बाथरूम है, उसके बाद विंडो है, उसके बाद मेन खिड़की है, मेन डोर आएगा यहाँ पे। इस तरह से सब सेटिंग करेंगे। तो चलिए, आशा करता हूँ आप लोग समझ गए होंगे किस तरह से मुंबई में रूम बनाते हैं, किस तरह से दरवाज़ा फ्रेम लगाते हैं। तो अभी वीडियो ख़त्म करते हैं। धन्यवाद।